सो हाय दोस्तों, मैं हूं Munawar Faruqui और Subscribe करो Siddharth भाई Kannan के चैनल को अभी कभी।
You know, uh, देखा जाए तो जब तुम बाहर आए थे तो हमारी Payal Rohatgi जी ने एक बहुत controversial video अपलोड कर दिया था तुम्हारा, एंड then शायद you know बहुत बवाल मच गया था एज ऑलवेज।
जी।
तुम्हारा रिलेशनशिप तुम कैसे डिस्क्राइब करोगे पायल के साथ?
रिलेशन पहले तो देखो, उन्होंने अगर मेरे बारे में कुछ भी डाला तो देखो ना, जाने के बाद भी उनके दिमाग में मैं ही चल रहा हूँ और उनका सोशल मीडिया मेरे बारे में अब, तो मुझे कोई ऐसा नहीं है, बट इट्स जस्ट के वो पुरानी बातों को लेकर कुछ प्रूव करना, I don't think कि वो ज़रूरी है। उनको उनका जो पीछे का जो कुछ भी है, उनको अभी वो चीज़ अगर मूव ऑन उस चीज़ों से होना है, तो मुझे कहीं ना कहीं वो देखकर यही फील हुआ कि यार ये तो वही कर रहे जो ये पहले करते थे। और उसी वक्त मैं अभी लाइव भी गया था कल रात, तो मैंने ये चीज़ मेंशन भी करी कि आप अगर उन्होंने कुछ डाले मेरे बारे में तो डोंट सेंड हेट, उसके गालियाँ मत लिखो और उसको हेट मत भेजो। अपना ओपिनियन रख सकते हो आप लोग, बट प्लीज़ जो भी मुझे फॉलो करते हैं आप लोग, प्लीज़ उनको जाके गाली मत दो या उनको कोई हेट मत भेजो। आपको किसी का फ़ैन होने के लिए किसी का हेटर होने की ज़रूरत नहीं
ये अच्छी बात कही, हाई फाइव दो, दिल से बोल रहा हूँ, इज्जत करता हूँ इसकी।
यस, हाँ, तो वो ज़रूरत नहीं है। मैं नहीं डाल रहा कुछ, मैं कभी जोक आएगा बढ़िया तो मैं बना के डाल दूंगा पायल पे, बट अभी मुझे नहीं लगता कि कुछ ज़रूरी है।
बट मुझे अच्छी बात लगी यार, शो होता है, कुछ चीजें होती है घर में, ये मतलब नहीं कि इसको गाली गलोच, it's not worth all that.
मुझे मेरे दोस्त ने बोला कि अरे भाई ये पायल का पोस्ट देखा क्या तुमने तुम्हारे बारे में डाला, तो मैं बोला रुक जा, मैं अभी ट्रॉफी पॉलिश कर रहा हूँ, मैं बाद में मैं ट्रॉफी थोड़ा पॉलिश कर दूँ बढ़िया सा, तो मैं थोड़ा उसमें बिजी था, तो मैं थोड़ा उसमें बिजी था, तो मैं पोस्ट नहीं देख पाया वो वाला, तो I am sorry.
और सही जगह रख भी लूं। Well, Poonam Pandey से मेरी बात हो रही थी और पूनम ने मुझसे कहा, you know Siddharth, मेरा क्लोजनेस जो अंजलि के साथ था वो खराब हो गया क्योंकि अंजलि तुम्हारे करीब हो गई थी,
हाँ हम्म ठीक है, तो next time better game play करियो। आपका गेम वीक है, आपके बॉन्ड्स वीक है और आपके कम्युनिकेशन में कुछ होगा ना कि कोई कमजोर हो गया और कोई और आ गया, तो बस अच्छा गेम खेलो, अच्छी दोस्ती करो, अच्छे बॉन्ड बनाओ, रिश्ते बढ़िया बनाओ,
कोई ना तोड़ पाए।
सिंपल।
क्या बात है। Karanvir Bohra से बात हुई थी तो मैं क्या वो मुझे कह रहा था कि देखो, मैंने उससे बोला डंके की चोट में, मैंने कहा भाई तुमने एक लव स्टोरी क्रिएट करने की कोशिश की अंजलि के साथ
हाँ, यही भाई। हाँ।
और बाद में तुम्हारी वाइफ अपसेट हुई थी कि ना, उसने कहा ओपनली कहा वाइफ अपसेट हुई कि तुम केवी कर क्या रहे हो तुम लव स्टोरी।
हाँ।
तो उसने कहा कि अंजलि ने ये स्टोरी लाइन जो रोमांस का वो क्रिएट कर रहा था अंजलि के साथ, उसने वो स्टोरी लाइन उठा के तुम्हारे साथ क्रिएट किया और Munjali क्रिएट किया।
अब वो तो मुझे आइडिया नहीं है, इतना तो मैं सोच नहीं रहा था, क्योंकि मैं इसलिए नहीं सोच रहा था क्योंकि मैं वो ट्रॉफी जो है ना वो पॉलिश कर रहा था, तो मैंने वो केवी भाई के वो <laughs> नहीं नहीं ऐसा नहीं है, मुझे नहीं लगता ऐसा है। जेन्युइनली मुझे यही लग रहा है कि वो काफ़ी अच्छी लड़की है, वो लाइक फ्रेंड्स बनाती होगी अपनी पर्सनल लाइफ में भी, तो वो काफ़ी ही मतलब लोगों से बात करने वाली लड़की है, वैसे काफ़ी इंट्रोवर्ट है बट वो एक अच्छी लड़की है, तो मुझे नहीं लगता कि उसने वो यूज़ किया होगा।
हम्म। अभी मुझे बताओ, सब लोग ये जानना चाहते हैं, तुम आए थे पार्टी में एक with very sweet pretty girl, Bubby आपकी girlfriend है, बबी है उनका नाम, राइट?
yes यस यस हाँ।
और रियल नाम है वो बबी?
नहीं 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 नहीं, रियल नाम तो है, लोगों को सबको पता है।
ठीक है, मुझे नहीं मालूम जेन्युइनली, तो मैं बबी बोलूं?
जी जी हाँ हाँ।
हाँ, तो बबी आई थी।
हम्म
आपका बॉन्ड बबी से हमेशा इतना क्लोज रहा है कि अब हो गया?
आ, हम लोग हमेशा क्लोज रहे, इट्स लाइक बहुत कम टाइम हुआ हमें साथ में, लाइक हमें एक दूसरे को एक साल से जानते हैं, but it's like six months we are dating, तो it's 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 good, like not good, like good is understatement, so it's something like the beautiful thing in my life right now.
तो ये रोमांस कैसे शुरू हुआ? ये हाँ,
बस एक दूसरे को जानते थे, थोड़ी दोस्त, थोड़ी बहुत दोस्ती थी एंड थोड़ा हम लोग दो बार मिले ये वो, और बातें होती रही, ठीक सा मिलना होता रहा, और धीरे धीरे चीज़ें कहीं कहीं पहुंच के पहुंच गई।
बहुत अच्छा। दोनों जब एंटर कर रहे थे अच्छा लगा, बहुत अच्छा सीन था, मुझे अच्छा लगा।
बिल्कुल।
तो लोगों का ये अंजलि है, फिर आपने अपनी एक्स वाइफ के बारे में भी बात किया था, राइट?
हम्म जी।
और बबी है, ये कैसे है भाई?
नहीं नहीं, वो बहुत वही है ना कि एक सेम टाइम पे वो सब जगह से आ रहे हैं, वही सेल्फी वाला बोला ना कि हाँ यहाँ भी खिंचा लो, तो वैसा हो चुका है। और वो जो एक पास्ट है, लाइक वो डेढ़ दो साल पुरानी बात है, ये लाइफ होती है, हर इंसान को एक मौका मिलना चाहिए, तो मुझे भी शायद वो मौका मैं भी ढूंढता हूँ ऑब्वियसली, तो मुझे वो मौका मिला और अपनी लाइफ में मैं भी आगे बढ़ना चाहता हूँ, प्रोफेशनल के साथ पर्सनल लाइफ में भी मैं आगे बढ़ा हूँ कुछ हद तक, तो वही है। और उस दौरान ये जो शो था उसकी वजह से एक अंजलि से भी दोस्ती और वो थोड़ा बाहर उस वे में चला गया, बट एट द एंड वो चीज़ ऐसी नहीं गई। I am very happy कि ऑडियंस बेनिफिट ऑफ डाउट देती है, ये ऑडियंस जो है, मेरी जो ऑडियंस है वो बेनिफिट ऑफ डाउट देती है, वो आपको सुनती है, आपको देख के अपना डिसीजन वर्डिक्ट नहीं दे देती इंटरनेट पे, they try to listen to you कि हाँ इसका कुछ रीज़न हो।
और फिर ये फिलॉसफी लाइफ में हर जगह होनी चाहिए।
बिल्कुल
जंप करने से बाद में खुद रिग्रेट करता है कि यार मैंने ये गलत सोचा।
बिल्कुल हाँ, तो मैं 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 खुद भी ये करता हूँ कि मुझे कुछ लगता है ना, तो मुझे लगता है कि यार मैंने बहुत क्विक डिसीजन ले लिया इसलिए मैं अफसोस कर रहा हूँ, तो उस वजह से नाउ मैं भी वेट करता हूँ, चीज़ों का ख्याल रखता हूँ कि ठीक है उसने अरे मैं ये बोला, अच्छा ठीक है, मैं अब उसके बारे में ये बोल के उसने जो किया वो नहीं करना चाहता। जो मुझे चाहने वाले, जो समझने वाले, वो समझेंगे कि यार ताली एक हाथ से तो बजती नहीं, तो किसी ने हाई फाई तो दिया ही होगा तभी मुनव्वर भाई ने भी बजाए होंगे, तो
ऑफ कोर्स, ऑफ Course. I like this, हाँ. <laughs> High five दिया I like this, हाँ.
है ना, किसी ने दिया ही होगा तो मैंने ही बजाया होगा।
हाँ. हाँ,
तो बात यही है कि जब कोई इल्ज़ाम लगाता है, इल्ज़ाम लगाता है, वो लगाने दो, बुरा लगता है, बट फिर आप ये देखते हो कि आपके जो आसपास के लोग हैं वो आपसे नाखुश तो नहीं, वो तो आपसे खुश है। आसपास के लोग जो आपको कहते हैं कि नहीं हमें पता है तू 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 किस चीज़ों से गुजरा है, हमें पता है, तो बोलने दे।
और वो सच्चाई वो जानते हैं।
हम भी बोल सकते हैं बट मज़ा नहीं है। किसी के राज छुपाओ तो वो तुम्हारे छुपाएगा।
तो जब बबी लॉकअप देख रही थी और ये Munjali Munjali चल रहा था, ऑनेस्टली बताओ वो इनसिक्योर हो गई थी या उनको समझ ऑब्वियसली होगा, राइट?
जी, होता है वो तो, वो तो obviously that's like very natural thing, but at the end everything is fine and like
और तुमने उनको ऑब्वियसली वो आई, उन्होंने तुमसे पूछा कि क्या है कि Munjali ये क्या है?
क्या बिल्कुल बिल्कुल वो बात हुई और वो क्लियर हो गई, वो सारी चीज़ें तो सॉर्टेड है।